Semifinal में पहुंच गया है फाइनली इंडिया, और अब किससे भिड़ेगा? होस्ट कंट्री यानी कि साउथ अफ्रीका से। 6 फरवरी की सुबह 10 बजे विलमोर पार्क के अंदर India versus South Africa. India का स्क्वाड बहुत ही मजबूत है, अनबीटेबल हम रहे हैं, और जो एक खिलाड़ी जिस पर सबकी नजर रहने वाली है बल्लेबाजी में वो है Musheer Khan, और गेंदबाजी में कौन है? गेंदबाजी में है Saumy Pandey. पांडे जी का जलवा कल एक बार फिर देखेंगे आपने पूरे टूर्नामेंट में वो जडेजा वाले स्टाइल की बॉलिंग देखी है। जडेजा वैसे अंडर 19 वर्ल्ड कप से आए थे और कमाल की बॉलिंग उन्होंने वहां पर की थी, अब भी करते हैं कुछ उसी अंदाज में विकेट ले रहे हैं, बोल्ड कर रहे हैं, एलबीडब्ल्यू कर रहे हैं सौम्य कुमार पांडे। तो अगर टीम की पहले बात बता देता हूं आपको, बेसिक बेसिक जो टीम है, कप्तान साहब Uday Saharan अच्छे फॉर्म में है, रिसेंटली नेपाल के अगेंस्ट ऊपर आके खेले और शतक लगाया। अर्शीन कुलकर्णी, इनके अलावा आदर्श सिंह, रुद्र मयूर पटेल, सचिन दास, प्रियांशु मोलिया, Musheer Khan, एक वो नाम जिस पर सबकी निगाहें रहने वाली हैं, Uday Saharan. इसके अलावा सौम्य कुमार पांडे, मृगुन अभिषेक, इनेश महाजन, धनुषा गोडवा, राज लिंबानी, नमन तिवारी, इनके अलावा एक आध और है। बाकी आगे बात करेंगे अगर टूर्नामेंट में लीडिंग रन स्कोरर की, तो वो कोई और नहीं बल्कि Musheer Khan है। 334 रन बना चुके हैं, 334 रन, और टूर्नामेंट के लीडिंग ये रन स्कोरर है। इंडिया की तरफ से तो है ही। इंडिया की तरफ से लीडिंग विकेट टेकर की बात करूं तो Saumy Pandey हैं, 16 विकेट अब तक चटका चुके हैं। अगर इंडिया की बात करें इस पूरी जर्नी की, तो बांग्लादेश को हमने 84 रनों से हराया, उसके बाद आयरलैंड को तो 201 रनों से हराया, Musheer Khan का शतक इसमें आया था। फिर यूएसए को 201 रन से हराया, यहां पर भी Musheer Khan का 50 आया था। फिर न्यूजीलैंड को 214 रनों से हराया, यहां पर Musheer Khan का शतक आया था। नेपाल को हमने फिर हराया 132 रनों से, यहां पर Musheer Khan नीचे आया था, यहां पर Uday Saharan का शतक आया था कप्तान साहब का। तो वैसे तो टीम इंडिया काफी मजबूत है, लेकिन इसमें Musheer Khan का एक बार फिर से बड़ा रोल रहने वाला है, क्योंकि आप पूरे टूर्नामेंट में जब आप देखेंगे तो भैया Musheer Khan ही Musheer Khan छाए थे बल्ले से, तो 2 शतक और एक अर्धशतक वो अब तक लगा चुके हैं। ऐसे में सेमीफाइनल में भी उन पर ही सबकी निगाहें रहने वाली हैं, क्योंकि टॉप ऑर्डर में अगर वो वापस आते हैं तो एक स्ट्रॉन्ग टॉप ऑर्डर नजर आता है। मिडिल ऑर्डर में कप्तान साहब Uday Saharan है। अब साउथ अफ्रीका की बात करूं तो इसमें एक प्लेयर है, उसके बारे में बाद में बात करेंगे, पहले आपको जर्नी बताता हूं साउथ अफ्रीका की। इसमें जो लीडिंग रन स्कोरर है वो है स्टीव स्टॉक, 214 रन बना चुके हैं। और विकेट टेकर कौन है? ये वो खिलाड़ी है जिस पर सबकी निगाहें रहने वाली, क्योंकि भैया इसने इतिहास रचा है। ये वो खिलाड़ी जिसने टूर्नामेंट में 3-3 पंजे झटके और पहली बार ऐसा हुआ है। वीना मफाका ने अब तक 18 विकेट चटकाए हैं और टीम इंडिया के लिए सबसे बड़ा खतरा यही है।
अगर साउथ अफ्रीका की वर्ल्ड कप की जर्नी की बात करूं तो इन्होंने वेस्ट इंडीज को 31 रनों से हराया था और इंग्लैंड के आगे ही हार गए थे 36 रनों से, बारिश आ गई थी, वो डकवर्थ लुईस मेथड बीच में आ गया था और 36 रनों से साउथ अफ्रीका हार गया था। इसके बाद स्कॉटलैंड को 7 विकेट से हराया, फिर जिम्बाब्वे को 9 विकेट से हराया, श्रीलंका को 119 रनों से हराया। अगर मैं प्ले टू वॉच की बात करूं तो फिर वहीं पे वीना मफाका इसमें रहेंगे, क्योंकि दोस्त खतरनाक बॉलिंग है। टीम इंडिया की बैटिंग मजबूत रही है, अब तक उन्होंने पहले बल्लेबाजी की है और वहीं से नजर जीत हासिल की है। तो ऐसे में सबकी निगाहें इस एक गेंदबाज पर रहेंगी। टीम इंडिया के लिए सबसे बड़ा खतरा जो कि नई बॉल से विकेट चटकाता है और हमारा जो टॉप ऑर्डर सबसे ज्यादा मजबूत है उसको सबसे बड़ी दिक्कत यही दे सकता है। तो ऐसे में एक बार फिर से वही रहेगा कि टीम इंडिया को अपने जो सेमीफाइनल जो नॉकआउट स्टेज की एक बड़ी हर्डल है उसको पार करने के लिए इस बॉलर को सबसे पहले झेलना पड़ेगा और इस बॉलर को अच्छे से खेलना पड़ेगा। और बाकी देखते हैं 5 बार के हम चैंपियन अंडर 19 वर्ल्ड कप में आपको क्या लगता है, क्या जो नॉकआउट स्टेजेस में हमारे साथ वो चोकर्स वाला टैग जुड़ गया है, क्या अंडर 19 के लड़के उस चोकर्स के टैग को तोड़कर वर्ल्ड कप उठा पाएंगे? मुझे कमेंट में जरूर बताइएगा। वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो लाइक और शेयर जरूर करें। जाते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करते हुए जाएं।